किसान भाइयों, अगर आप नरमा kapas ki kheti करते हो तो नरमा में आपने एक कॉमन सी समस्या हर साल देखी होगी। बार बार आपके सामने खेत में ऐसे कई पौधे आपको दिखाई देते हैं कि जिसमें पत्तियों के ऊपर आपको गहरे पीले रंग के धब्बे दिखाई देते हैं। पूरी पत्ती भी पीली नहीं होती, आधी पत्ती आपको यहाँ पर पीली दिखाई देगी कुछ इस प्रकार से। ये देखो यहाँ पर इस प्रकार से कुछ चितके से हो जाती हैं, पीला जो रंग है ये आपको दिखाई देगा पत्तियों में, पूरी पत्ती पीली नहीं होती। ये जो यहाँ पर इसकी पत्तियों की नस होती है, ये देखिए यहाँ पर एक ये नस जाती है, यहाँ तक पीला हो रखा है, और दूसरी यहाँ से एक नस, एक सीरा यहाँ से जाती है तो यहाँ तक पीला हो रखा है, बीच में यहाँ पर आपको धब्बे से दिखाई देंगे। तो इस प्रकार के पत्ते नरमा में क्यों होते हैं? देसी kapas में तो ये समस्या बिल्कुल ही नए के बराबर आती है, बहुत ही आपको रेयर चांस है कि ऐसी समस्या देखने को मिले देसी kapas में। लेकिन जो बीटी cotton है, जो हमारा नरमा होता है, इसमें ये समस्या कॉमन हो गई है पिछले कुछ सालों से। किसानों के खेतों में लगभग एक दो पाँच सात दस तक पौधे आपको नज़र आ सकते हैं ऐसे इस प्रकार के धब्बों के। तो ये समस्या कोई बड़ी समस्या नहीं है, कोई बीमारी नहीं है, किसी चीज़ की कमी नहीं है। इसको देखकर ऐसा लगेगा कि ये कोई नई बीमारी है या फिर हमारी पौधे के अंदर, फसल के अंदर कोई माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी है या फिर कोई fertilizer की कमी है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये जो समस्या होती है, ये मैंने आपको बिजाई के टाइम पर भी एक वीडियो बनाकर जानकारी दी थी, एक फ़ोटो हमारे सामने आई थी, उस टाइम के ऊपर मैंने आपको बताया था कि ये कोई बीमारी नहीं है, किसी चीज़ की कमी नहीं है, ये जेनेटिक प्रॉब्लम होती है। इस पौधे का जो बीज है उस बीज के अंदर ही ये समस्या थी, इसलिए बीज के अंदर जो समस्या थी वो आपके प्लांट के अंदर, आपके पौधे के अंदर उसके लक्षण दिखाई देते हैं। तो ये कोई बीमारी, रोग अथवा किसी चीज़ की कमी नहीं है, ये एक प्रकार की जेनेटिक प्रॉब्लम होती है, ये बीज के अंदर ही आती है और पूरे पैकेट के अंदर एक दो या फिर पाँच सात इतने बीज आपको आराम से मिल जाते हैं। आजकल जो आपको अक्सर देखने को मिलता है इस प्रकार के पौधे आपके खेत में, तो ये बीज के द्वारा होती है, जेनेटिक प्रॉब्लम होती है। तो इसको आप अपने खेत से उखाड़ कर कहीं पर इसको मिट्टी में दबा दें या फिर अपने खेत से इसको निकाल कर बाहर फेंक दें। ये आपके खेत में ज़्यादा एक दूसरे पौधे से फैलता तो है नहीं, लेकिन फिर भी जो कृषि वैज्ञानिक कहते हैं कि इसको खेत से निकाल कर मिट्टी के अंदर दबा देना चाहिए, तो आप ये कर सकते हो। बाकी इसमें कोई ज़्यादा टेंशन वाले, घबराने वाली बात है नहीं। इसको कई किसान भाई ज़्यादा जो है गंभीर ले लेते हैं और उनको इस चीज़ का कोई सम, समाधान नहीं मिल पाता। दुकान के ऊपर जाते हैं, दुकानदार को दिखाते हैं कि ये क्या समस्या है, तो दुकानदार उसको पचास तरह की दवाइयाँ देता है, पचास तरह की उसको खाद देता है कि ये डालो इससे ठीक हो जाएगा। तो किसान को भ्रमित किया जाता है एक छोटी सी जानकारी के अभाव में। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा नरमा kapas उगाने वाले किसानों तक शेयर करना, ताकि वो भारी लूट से बच सकें और एक छोटी सी जानकारी उनका काफ़ी ज़्यादा जो है रुपया बचा सकती है, उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने से बचा सकती है और भ्रम से बाहर निकाल सकती है। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी कोई और जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।